जहिन साथियो नमस्कार अभी हम कुशीनर जीले के हाटा तस्यम मौजूद हैं और यहां पर गोरकुरी निउरो क्लिनिक खुला हुआ है जो सेम डाक्टर रजनीस कांत के मौडल पर काम होता है आप जो कि यहां पर गोरकुरी जी मौजूद है और इसे जानने का प्रयास करें आपके चैनल के माधम से मैं सभी स्रोताओं को प्रणाम करना चाहता हूं और मैं बताना चाहता हूं कि मैं डॉक्टर कुंगर गुरकपुरी और जो है कि हमारे वहां मैं वहां कि मैं एक निउरो थरेपिस्ट हूं प्लस केरोप्रेक्टिक का भी काम अपने वहां चलता है तो अपने वहां किसी भी प्रकार की कोई समस्या है जैसे आल ओभर बॉड़ी में आप लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से देखा है कि डॉक्टर रजनी सकांत जी को रजनी स क्वालिटी है हम वो कर सकते हैं उस तरह से हम लोगों का इलाज कर सकते हैं विदाउट मेटिसिन हम ठीक कर सकते हैं उन्होंने इस अस्तर पे काम किया कि लोग उनके पास आज आते हैं और उनको जो है कि देश बीदेश से लोग ट्रीट्मेंट के लिए उनके पास अपॉइ आती है तो मैं कोशिश में वही हूँ कि सेम जैसे उन्हों ने मेहनत किया है और वहां तक पहूंचा है कि लोगों की whole body की जो भी pain है जहां भी कुछ समस्याएं हैं जिससे लोग treatment करवा के ठक जाते हैं treatment करवा के ठकने के बाद में ऐसे डॉक्टरों के पास में ऐसे नियूरो थरापिस्ट के पास में पास में पहुंचते हैं और वहां पर उसके बावजूद भी ठकने के बावजूद वहां पहुंच करके ठीक हो जाते हैं तो आप लोग बिल्कुल देखते हैं डॉक्टर रजनीश कांत जी को की रजनीश कांत जी दो मिनट में आपकी body की हड़ियों की bones की alignment करके setting करके आपको ठीक कर देते हैं आपकी जो भी दर्द रहती हड़ियों की नसों की वो automatic से चली जाती है ठीक उसी प्रकार मेरे वहां भी इस तरह की treatment चलती है और all over body में आपको कहीं भी pen है किसी भी तरह की कमर में दर्द है आपको गर्दन में दर्द ह है शर में दर्द है गुटने में दर्द है एडी में दर्द है आपको कहीं भी दर्द है मुश्किल से 2-5 मिनट होते हैं और आपकी दर्द समाप्त हो जाती है इसमें होता क्या है कि हम जो नसे हमारी body में 60,000 मिल नसों की लंबाई है जो हम कहें तो बिश्व में पूरे हम लगा सकते हैं इतनी नसे हमारी body में हैं और उन नसों को चलाने के लिए हमारी body में जो है कि blood circulation की बहुत बड़ी रोल होती है और जब हमारी body में blood circulation कहीं भी बाधित होती है तो हमें pen होना शुरू हो जाता है तो जहां पे भी blood circulation रुपती है नसे blockage होती है हम कहते हैं कि हड्डियां जो है कि नसों को दबा रही है नसे हमारी दब गई है डिस्क bulge हो गया है हमारी जो है कि spiontolitis की समस्या है cervical की समस्या है हमें जो कि siatka की समस्या है घुटने की दरध है नीपन है तो इस तरह की समस्य च्च्नियां में होता क्या है कि हमारे अंदर की cartilage होती है वह सूख जाती जिसको हम normal भासा में कहते है कंए हमारी घ्रीयों के बीच की जो grease है वो सूख गई है और उस grease को बिल्कुर से dentalerweise करने के लिए हमको ऑषब हम सबसे पहले उस हडियों के शटिंग करने होती है कि उस हड़ियों के आज पास में हमारी मांस है, मस्कुलार पेस जो होती है, नसे ब्लोक रहती है, जब हम उसकी सेटिंग करते है तो हड्डियों की जब सेटिंग आपस में ठीक त kingdom कर रहा हो जाती है तो हड्डियों को जगए मिलती, में जो भी कुछ खा पी रहे हैं वो हमें प्योर नहीं मिल पा रहा है पहले लोग 100 साल जीते थे 120 साल 200 साल जीते थे और आज की जनरेशन में हमारी उम्र 50 से 30 के 70 के 20 65 से 70 60 से 70 65 यही मान के चला गया है कि इसी बीच में हमारी जो है कि उम्र सिमित रह गई है इसका में रीजन ह कि हमें प्योर भोजन नहीं मिल पा रहा है क्योंकि हम फसल जो उगा रहे हैं उसमें डाई डाल रहे हैं यूरिया डाल रहे हैं पेस्टिसाइड डाल रहे हैं और उस फसल को हम यूज कर रहे हैं जो हमारी बॉड़ी में जाकर कर टॉक्सिन पैदा कर रही है जो हम टॉक्सि बिमारी हमारा बनने का रिजन है कि ट्रॉक्षिन हमारी बोड़ी में जब ज्यादा होगा तो हमारी बोड़ी को ठीक से रहने नहीं देगा वो नार्मल है कि बिमार पढ़ना ही पढ़ना है उसके बावजूद भी हम fast food खाने पर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं आजकल जैसे पानी पूरी हो गया बर्गर हो गया चाउमीन हो गया हम भोजन करने के बाद में नास्ता करने के बाद में सामकों पहुँंच जाते हैं और चाय पीते हैं पकोडी खाते हैं हम fast food तमाम सारी लेते रहते हैं आज कल का हमारा fashion बन चुका है और सबसे बड़ी बात मैं ये कहना चाहूंगा कि हर एक व्यक्ति का आज कल fashion बन चुका है कि लोग नार्वल पानी पहले पीते थे कुए से भर करके, हैंड पंप से भर करके और आज जो है कि कुछ दिनों पहले आपको पता था कि विसलेरी की बाटल आती थी हम खरीत के पानी पीते थे कभी-कभी जरूरत पढ़ने पे किसी को आने पे हम उसकी स्वागत में वो विसलेरी का बाटल यूज़ कर दे थे किन्तो आज की जेनरेशन में ये फैसन बन गया है कि हमारी हर पार्टियों में वो हम purified water जो है कि हम यूज़ कर रहे हैं और जिसमें से purified water जो है कि हमारी जो आरो लगी होती है उसकी जितने भी minerals होते हैं उसको निकाल करके बाहर कर देती है जो हमारी बॉड़ी को, सेहत को, हमारी लाभ पहुचाने वाली खनिज है, वो बाहर चले जाते हैं, और हमारी हड़ियों को मजबूती नहीं प्रदान हो पाती है, तो इसे हमें एवाइड करना चाहिए, मैं ये जरूर कहना चाहूंगा. सर, जो ब्यक्ति एगर किसी बिमारी से गरसित है, आपके पास दवा कराने हैं ते, आपका प्राइस रेट कितना है, कितना रेट में जो कि आप उसका इलाज कर सकते हैं? लेकिन मेरे वहाँ एक नार्मल रेंज रखी गई है, 300 रुपे मात्र एक लोगों की फिच, पूरी बॉड़ी की अलाइमेंट करने के लिए, नशों को खोलने के लिए, पूरी बॉड़ी की सेटलमेंट करने के लिए मात्र तीन सो रुपे होती है. क्या कोई medicine भी देतें अन्य की छिर्फ therapy करतें इसमें medicine की जरूरत पड़ते ही नहीं है आप medicine को खाकर के आए हैं ठक कर के आए हैं और मैं आपको without medicine आपकी dard को गायब कर देता ह। में दर्ध जब गाइब हो जाते हैं तो आपको लगता है कि वास्तों में कोई ज्यादू हो गया तो आपकी दर्ध गायब हो गяти च्रूति मेडिसेन लें ज़रूरत नहीं है मेडिसिन लेने की चरीस आम्तों में ऐसा कॉन सा ज्यादू जड़ा सोचिए एक मिनेट में जो कि पुराने से पुराने दर्द को एक मिनेट में चुटकियों में गायब करना कोई आम बात नहीं है इन हाथों मुआख़ई में कोई जादू है जो बेक्ति दवा करा कर ठक हैं पिरिच आप से निवेदा नहीं एक बार आईए और जरूर इनको पीडित है उनको क्या सजेशन देंगा सर जो बीमारियों से पीडित हैं हम जानते हैं कि हमारी जो चिकित्सा योग चिकित्सा प्राकृत चिकित्सा जो चली आ रही है सदियों से चली आ रही है और उन सदियों की जो चिकित्सा है उसी आधार पे यह जो है क्यारो scientist लोगों ने मिल कर के इसे modify कर दिया है और इसमें scientists की work बहुत ही कम है जो हमारे कहते हैं ने कि हम कि हैं देशि जो scientist हमारे ग्रामिड एरिया में हमारे city एरिया में जहां कहीं भी हमारे पहले जो है कि बैदे लोग हुआ करते थे गाउं में जो लोग ठीक नहीं हो पाते थे, उनको ठीक किया करते थे, आरुवेदिक दवाईयां दे करके, देशी दवाईयां दे करके, तो उन लोगों ने इसको मोडिफाई किया, कि हम क्या करें, कैसे करें, कि इसको हम आगे बढ़ाएं, तो मैं बताना चाहूंगा, कि इस जो है कि न नियोरो थरेपी का सुरुवात किया और उन्होंने इस नियोरो थरेपी का सुरुवात करके उन्होंने ऐसा कर दिखाया लोगों के बीच में ऐसा संदेश दिया लोगों के बीच में ऐसा ट्रीटमेंट दिया कि कौन सी नाणिया कहां पे जाके लगी हुई हैं कहां से उनकी न प्राक्रत की चिकत्सा है जिससे हम बिल्कुल प्योर कह सकते हैं कि देशी है बिदाउट मेडिसीन हम उसे ठीक कर सकते हैं इन बीमारी को गंभीर से गंभीर बीमारीयों को इसका process है, कि वो हमारे वहाँ से भी course कर सकता है, मैं उल्रेडि मास्टर डिप्लोमा हूँ, तो हमारे वहाँ से भो course कर सकता है, और हमें contact करें, या अन्यत्माम सारी जो है, कि हमारी head, elemental, ढक्र लाजबत महरारा, जो है कि academy मुंबई में है, वो head है, वहाँ से तमाम सारी और साखाएं हमारी दिल्ली में चल रही है, राजास्थान में चल रही है, 36 गड़ में चल रही है, तो तमाम सारी जगों में आपके इसके सेंटर मिल जाएंगे, जहां से भी आप चाहें अपनी कोर्स को कर सकते हैं, आनलाइन, आफलाइन दोनों चलता है तो इसके लिए आपको intermediate कम से कम compulsory है, intermediate होना चाहिए, उसके बाद आप इस course को कर सकते हैं, और यह total course होती है, मात्र डेड़ साल की, एक साल की course होती है, और six month की internship होती है. तो निवेतं है, जितने लोग कसी कमभीर बिमारी से प्रेड़ी थे, तो उन्लोग से निवेतं एक बार गुरक पुरिया जो कि newosclinic है, सेवा की मौका दीजिए और पूर गुरक पूरी जो डाक्टर साहब हैं, इनको एक बार फ्लिज सौ्ट की में झाल मौका दीजिए, और डाक्टर साब के बारें क्या सोचता अपने इराय जरूखेंगा बागी नए हो तो हमारे चनल सब्सक्राइब कर दीजगा जये जवान जये किसा